सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं वृश्चिक राशि के प्रेम राशिफल के बारे में। इस पूरे वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 2020 में आपकी Love Life में क्या-क्या होने वाला है, क्या आपकी Love Life में उतार चढ़ाव आएंगे, क्या परेशानी होंगी, क्या अच्छे दिन आएंगे और फिर क्या बुरे दिन आएंगे। अगर आपकी आपके प्यार से रिलेटेड कोई भी समस्या है तो उसे कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर लिखें। जितना हो सके वृश्चिक राशि वाले बंधुओं के साथ इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें। अगर आप वृश्चिक राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। वृश्चिक प्रेम rashifal 2020 के अनुसार प्रेम के मामले में यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छे संकेत कर रहा है। विशेषकर वर्ष की शुरुआत आपके लिए काफ़ी रोमांटिक कही जा सकती है। आप अपनी रिलेशनशिप को लेकर इस वर्ष उत्साहित रह सकते हैं। अपनी Love Life में एक ताजगी, संजीदगी का अनुभव कर सकते हैं। गुरु के प्रभाव से इस वर्ष आपके लिए विवाह के योग भी बन रहे हैं। अविवाहित सिंगल जातक जो किसी के सामने अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं, उन्हें भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल सकता है। लेकिन कहते हैं कि प्यार करना आसान नहीं होता और उसे निभाना तो और भी ज्यादा चुनौतीपूर्ण होता है। ऐसे में इसे आग का दरिया कहा जा सकता है। वर्ष के उत्तरार्ध में भी आपको प्यार के इम्तिहान से गुजरना पड़ सकता है। वर्ष कुंडली 2020 में ग्रह गोचर के अनुसार 30 मार्च को गुरु राशि परिवर्तन कर शनि के साथ मकर राशि में होंगे। गुरु आपकी राशि से पंचम व धन भाव के स्वामी हैं। शनि के साथ विराजमान होने से यह आपकी राशि से पराक्रम स्थान में नीच भंग राजयोग बना रहे हैं। सप्तम भाव में गुरु की पंचम दृष्टि पड़ रही है, जिसके कारण रोमांटिक लाइफ में पार्टनर के साथ आपके संबंध मधुर बने रहने की उम्मीद भी कर सकते हैं। विवाहित जातकों को भी जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। प्रेम प्रसंगों में भी सुख मिलेगा। प्रेम विवाह के भी योग आपके लिए इस समय बन सकते हैं। मई के मध्य तक आते आते शनि और गुरु दोनों वक्री हो चुके होंगे। इसका कुछ नकारात्मक प्रभाव आपको अपनी पर्सनल लाइफ में देखने को मिल सकता है। इस समय भावनात्मक रूप से अपने आप को मजबूत बनाए रखें। हर तरह की परिस्थिति के लिए स्वयं को तैयार रखें। 30 जून को गुरु वापस धनु राशि में चले जाएंगे, जिसके पश्चात संबंधों में मधुरता बढ़ेगी व मांगलिक कार्यों के योग बनेंगे। सितंबर में एक और जहां गुरु व शनि के मार्गी होने से आप लाइफ में कुछ सकारात्मक बदलाव, एक पॉजिटिविटी देखेंगे। वहीं दूसरी ओर इस माह के उत्तरार्ध में 23 सितंबर को राहु आपकी राशि से सप्तम भाव में आ जाएंगे, जो कि दाम्पत्य जीवन में कड़वाहट के संकेत कर रहे हैं।
इस समय जीवन साथी का स्वास्थ्य भी आपके लिए चिंता का विषय रह सकता है। विशेषकर जिन लोगों का नया नया रिश्ता इस समय जुड़ा है, उन्हें ज्यादा संघर्ष करना पड़ सकता है। आपके लिए सलाह है कि आप अपने जीवन साथी पर विश्वास बनाकर चलें। वर्ष का बाकी समय आपकी रोमांटिक लाइफ के लिए अच्छा कहा जा सकता है। कुल मिलाकर वृश्चिक राशि वालों के लिए प्रेम राशिफल 2020 एक नई उमंग, एक नए उत्साह, एक नए जीवन की शुरुआत के संकेत कर रहा है। जितना हो सके इस वीडियो को आप वृश्चिक राशि वाले बंधुओं के साथ जरूर शेयर करें। वृश्चिक राशि के और भी वीडियोस पाने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं। बंधुओं, अगर आप चाहते हैं, अगर आपके जीवन में प्रेम से संबंधित कोई भी समस्याएं हैं तो उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ जय माता दी ज़रूर लिखें।